फर्स्ट shifting देखो, लाभ में ही ये लग रहा है, shifting मतलब क्या होता है, चेंज करना, शिफ्ट करना उसको, ठीक है, किस तरह से चेंज करेंगे वो सीखो। और कभी-कभी ये पूछता भी एग्जाम में, state and prove first shifting theorem आएगा, प्रथम स्थानांतरण प्रमेय लिखिए एवं सिद्ध कीजिए, ये भी आ सकता है क्वेश्चन, ठीक है। तो फर्स्ट shifting थ्योरम लिखना है और सिद्ध करना है। तो फर्स्ट shifting थ्योरम क्या कहता है वो समझो। ये बोलता है कि अगर कोई एफ टी है और उसका लाप्लास आप निकाल लिए, कितना आता है, एफ ऑफ पी आता है, क्योंकि ये तो अननोन है ना, क्या है पता नहीं, बट इतना बोल सकते हैं एफ ऑफ पी आएगा। तो वो बोलता है कि अगर किसी भी फंक्शन का Laplace transformation F of P है तो then Laplace of ई की power A T into F of T का आंसर आएगा वो F of P minus A आएगा। मतलब ई की पावर मल्टीप्लाई वाला रूल है, अगर ई के साथ एफ टी का मल्टीप्लाई हो जाता है एफ टी के साथ में, तो आंसर में सिर्फ चेंजेस कितना दिखाई देगा, पी के जगह पी माइनस ए कर दिया जाता है। जैसे ई की पावर ए टी का हम लोग पढ़े थे ना, वन अपॉन क्या होता है पी माइनस ए, वैसे ही ये भी होता है, ये मल्टीप्लाई हो रहा है तो जो भी जहां जहां पी का फंक्शन है हर जगह बस क्या हो जाता है पी माइनस ए हो जाता है। तो कितना इजी थ्योरम बना दिया ये। बट इसका प्रूफ अभी देखो कैसे प्रूफ किए। प्रूफ करने के लिए सबसे पहले क्या किया, एफ टी मान लीजिए, ये तो दिया हुआ है, एफ टी का लाप्लास एफ ऑफ पी होता है, बट एफ टी का फॉर्मूला क्या होता है, जीरो से इन्फिनिटी ई की power minus P T F of T D T होता है, और इसकी वैल्यू उसने बोला है एफ ऑफ पी है, कोई दिक्कत नहीं। इसमें किसका मल्टीप्लाई करना है, तो ये मल्टीप्लाई करो इसके साथ ई की पावर एट, तो यहाँ भी हो जाएगा ना ई की पावर एटी का, तो आधार सामान्य घाते, ठीक है, यहाँ घटा दो तो क्या आएगा, माइनस कॉमन किया तो क्या बचा P minus A into T F T T में। अगर मैं इसको यू मान लूं तो क्या मिलेगा, ए की power minus U T F of T D T. तो ये दिख नहीं रहा है ऐसा, जैसे ए की power minus P T F of, यहाँ कोई भी फंक्शन होता है, मैं बोला ना पी एस टी यू कुछ भी हो सकता है, तो यहाँ पर ए की पावर माइनस पी टी, देखो पी का कोई रोल नहीं, फिर भी हम लाप्लास ऑफ एफ टी बोलते हैं। तो बताओ ये क्या बनेगा, या फिर इसको एफ ऑफ पी बोलते हैं। तो अगर ये यू मान लिया, यू मान लिया तो भी इसको क्या बोलोगे आप, देखो यहाँ पी था तो इसलिए एफ ऑफ पी बोले थे, यू हो गया तो क्या बोलोगे एफ ऑफ यू, क्योंकि यू को आप क्या माने थे पी माइनस है, रख दो तो पी माइनस है। तो देखो कितना इजी बन गया। अब इसका यूज कैसे करते हैं सवाल में, देखो इसका यूज ऐसे आएगा कि अगर ए के पावर टू टी के साथ साइन थ्री टी है तो अपने को क्या करना पड़ेगा, सिर्फ साइन का लाप्लास निकालना है। क्या निकालना है, साइन का लाप्लास। तो साइन का लाप्लास निकालोगे, एफ टी किसको मानोगे, ई को छोड़ के, ध्यान समझना, ई को छोड़ के बचा हुआ फंक्शन को लाप्लास एफ टी मानोगे। तो एफ टी बराबर साइन थ्री टी, इसका लाप्लास निकालोगे साइन थ्री टी का जानते हो three upon P square plus three square होता है, छोड़ देना, पी के फॉर्म में आया, इसको एफ ऑफ पी बोलते हैं। अब ये बोलता है अगर इसके साथ मल्टीप्लाई है तो फर्स्ट shifting का यूज करूंगा, ई का मल्टीप्लाई होता है तो जहां जहां पी होता है वहां पी माइनस थ्री होगा या पी माइनस ए होगा, क्योंकि थ्री है ना, टू है तो पी माइनस टू करोगे। तो बाई फर्स्ट shifting थ्योरम से एफ ऑफ टी अगर एफ टी है तो then ई की पावर एटी एफ टी का वैल्यू क्या होता है, F of P minus A होता है। तो ए की वैल्यू अभी कितनी है यहाँ पर, टू है, तो क्या बनेगा F of P minus two. चूंकि एफ ऑफ पी कौन है, ये है, तो पी माइनस टू क्या होगा, ये एफ ऑफ पी की वैल्यू है, तो f of p minus two की वैल्यू कितनी हो जाएगी, three upon p minus two का होल स्क्वायर प्लस नाइन। बस आंसर कर देना है three upon p minus two का होल स्क्वायर बाई नाइन। बाकी ये तो सब सिखाने के लिए है, लेकिन आप एक्चुअल में आपको समझ में आना चाहिए बस लाप्लास में जहां जहां पी है वहां टू घटा देना है, तो जो आंसर आता है वो थ्री अपॉन पी के जगह पी माइनस टू बन जाता है। तो ई के साथ मल्टीप्लाई वाला, लेकिन अब इतना शॉर्टकट में भी नहीं बनाओगे, ये पूरा बताना पड़ेगा कि फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम से आया, इस वजह से ऐसा हुआ, तो जहां जहां पी है वहां पी माइनस टू डालो। क्लियर हो गया? Find the Laplace transformation of the following function. इसमें आपको किसको पी एफ टी मानोगे, टी क्यू को एफ टी मानोगे। टी क्यू को क्या होता है, थ्री फैक्टोरियल अपॉन पी की पावर में थ्री प्लस वन, चूंकि किसके साथ मल्टीप्लाई है, ई की पावर माइनस थ्री टी, तो अब इसका आंसर क्या आ जाएगा, आंसर क्या आएगा, three factorial upon three factorial upon p के जगह पी प्लस थ्री आ जाएगा, पावर में थ्री प्लस वन, ये पावर जो है वो माइनस हो जाती है ना पी के जगह पे, पी के जगह माइनस हो जाती है। साइन का क्या होता है बताओ, साइन फोर्टी का four upon p square plus a square होता है, बस पी के जगह क्या डालना है, पी प्लस टू, तो आंसर ये आएगा। मैं एक लाइन में आंसर बता दे रहा हूँ, बाकी सॉल्व ऐसे ही करना। कॉस का क्या होता है, p upon p square plus four square, p के जगह क्या डालना है, पी माइनस फोर, तो माइनस है तो प्लस फोर, तो पी प्लस फोर ऊपर नीचे पी प्लस फोर, बाकी वैसे ही रहेगा, बस रिप्लेस हो जा रहा है सिर्फ, समझ गए? हाँ, इसका समझो, ये टू तो कांस्टेंट है, भूल जाओ। साइन का क्या होता है, p upon a, a upon a कितना है फोर, तो four upon p square plus four square होता है। पी जहां दिखा पी के जगह क्या डालना, पी माइनस थ्री डालना है, तो पी माइनस थ्री का होल स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि दो बाहर था तो दो गुणा चार आठ हो जाता है। ये सब देख के आंसर बन जाते हैं इसका, ठीक है, ये सब बन जाएगा। ई के पावर सात में है तो पहले इसको एफ टी मानो, इसका लाप्लास निकालो, जहां जहां पी होगा वहां वहां क्या करोगे, पी के जगह क्या लिखोगे, पी प्लस वन, तो इसको बनाते जाओगे तो p plus one p plus one के फॉर्म में आ जाएगा। देख लो इसका, जैसे करो नॉर्मली करो, कितना आएगा इसका, टू मतलब टू थ्री जा सिक्स हो गया, सिक्स अपॉन पी स्क्वायर, तो पी के जगह क्या लूंगा, पी प्लस वन, तो पी प्लस वन का whole square by two square. ये कितना आएगा, कॉस में पी आता है तो फाइव पी, पी के जगह पी प्लस वन भी आ जाएगा, तो फाइव पी प्लस वन, यहाँ पर मिस्टेक हो गया, यहाँ पर कॉस है, तो यहाँ कितना आएगा फाइव टू फाइव में टू निकाल दिया, यहाँ टू नहीं होता है, साइन नहीं है, कॉस है, कॉस में क्या होता है यहाँ पर पी अपॉन होता है, तो कितना होगा फाइव पी के जगह पी प्लस वन आएगा, तो five p plus one upon में पी प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस का टू स्क्वायर हो जाएगा। क्लियर है? बस ऐसे बनाते जाओगे तो होते चले जाएगा। एक आध एग्जाम्पल देख लो, बताया भी हूँ।
देख लो, निकाला टी का, ये लगाया फॉर्मूला, फिर एफ ऑफ टी में पुट किया, पी के इसको एफ ऑफ पी ऐसे लिखना पड़ता है, लाप्लास रूपांतरण ये पूरा लिखना पड़ेगा, इसको एफ ऑफ पी दिया, फिर लिखोगे फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम से कि ई की पावर माइनस थ्री टी करेंगे तो क्या आएगा आंसर, पी प्लस यहाँ थ्री है तो पी प्लस थ्री होगा, तो अगले स्टेप में आंसर लिखोगे इसकी वैल्यू क्वेश्चन के साथ मल्टीप्लाई करते हुए six upon P plus three का पावर फोर कर दोगे। क्लियर है? अब ये इतना कर लेना, ये यहाँ तक फिनिश हो जाता है। सेकंड शिफ्टिंग भी पढ़ लो। फर्स्ट शिफ्टिंग नॉर्मल फंक्शन के लिए बना था, second shifting piece wise function के लिए बना है, बस अंतर इतना ही है। जो रेंज वाला होता है ना फंक्शन, दो ही तो फंक्शन होते हैं, या तो नॉर्मल दिया होगा या तो रेंज में दिया होगा। फिर वैसे ही शिफ्टिंग में भी होगा, ई का मल्टीप्लाई या तो सिंपल वाले में होगा या तो इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, बस इतना ही अंतर है। तो state and proof second shifting theorem, question में ऐसा है, state and proof second shifting theorem, या फिर हिंदी में क्या होगा, द्वितीय स्थानांतरण प्रमेय लिखिए एवं सिद्ध कीजिए। तो ये स्टेटमेंट लिखोगे, माना एफ ऑफ टी का Laplace equal to F of P है, तो देन जी टी बराबर जी टी और जी टी अलग से फंक्शन है, जी टी बराबर अगर F of T minus A zero है, टी का मान ग्रेटर देन ए, टी का मान लेस देन ए है, तो लाप्लास ऑफ जी टी कितना होगा, तो देखो लिखा गया लाप्लास ऑफ जी टी बराबर e to the power minus A P into F of P, मतलब यहाँ से देखो ए को बाहर, ये माइनस ए लिखा है ना, तो ये बाहर लाते हैं तो क्या बनता है, e to the power minus A P F of P बनता है। ठीक है, तो ये मतलब प्रूफ करना है, ये अपन कुछ नहीं करे, प्रूफ करना है अपने को, ये दिया हुआ है स्टेटमेंट। तो सबसे पहले क्या किए बताओ, एफ टी का लाप्लास होता है एफ ऑफ पी जानते हो, और जी टी दिया हुआ है F of T minus A zero, ये समथिंग दिया हुआ है, तो लाप्लास ऑफ एफ टी का निकालो, क्या होता है फॉर्मूला, जीरो से infinity e power minus P T F T D T, और इसको हम क्या बोलते हैं, एफ ऑफ पी बोलते हैं। अगले स्टेप में ये ये एफ टी का था, तो जी टी क्या आएगा, जी टी यहाँ डाल दो, तो एफ के जगह जी डालोगे तो यहाँ जी टी आ जाएगा, क्योंकि जी टी तो रेंज में है, दो रेंज में, जीरो से ए और ए से ये वाला, ए से छोटा मतलब ये जीरो से ए वाला हो गया, और ए से बड़ा लिखा मतलब ये ए से इन्फिनिटी वाला हो गया। थोड़ा सा ये ध्यान देना, लेस देन लिखा मतलब ये जीरो से ए तक के लिए, फिर ए से ऊपर मतलब आगे के लिए, तो जीरो से ए, ए से इन्फिनिटी, जीरो से ए के लिए कितना दिया हुआ है जीरो, और ए से ऊपर के लिए कितना है F of T minus A, तो ये पुट कर दिए, ये तो जीरो हो गया खत्म, ये बचा है ये लिखा। अब इसमें क्या किया गया, टी माइनस ए को मैं नाम दे दिया क्या, यू, तो चेंज कर रहे हो पूरा यू में, तो पूरा इंटीग्रेशन यू हो जाएगा। तो क्या बनेगा, यहाँ से टी की वैल्यू निकाल लो कितनी आएगी, क्योंकि यहाँ भी टी है और यहाँ भी टी का फंक्शन है, तो अब आपको चेंज करना पड़ेगा। तो टी माइनस ए को यू माना तो टी बराबर यू प्लस ए है, या डी टी निकालोगे तो ये जीरो हो गया, डी यू मिल गया। चेंज ऑफ लिमिट भी करोगे, जब एक टी के जगह ए डालोगे तो यू का मान कितना मिलेगा, जीरो। टी के जगह ए डालोगे तो ए माइनस ए जीरो, तो यू की वैल्यू जीरो हो जाएगी। टी के जगह इन्फिनिटी डालोगे तो इन्फिनिटी के साथ कुछ भी जोड़ो घटाओ इन्फिनिटी आएगा। तो रेंज चेंज हो गया है, जीरो से इन्फिनिटी बन गया, ई की पावर माइनस पी और टी के जगह ये डालोगे U plus A into F of U D U लिखोगे, तो वो चेंज होके ये मिलेगा।
ये देखो e की power minus p u plus a f of u d u बन गए। क्योंकि इसमें e की power minus p u into e की पावर माइनस पी ए लिख सकते हैं, किसके रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन है, यू के रेस्पेक्ट में, इसका कोई काम है क्या, तो कांस्टेंट बन चुका, बाहर किया e की power minus p u f u. अब ये क्या बन गया देखो एफ ऑफ पी, यहाँ यू यू है कोई दिक्कत नहीं है ना, वहां से कोई भी फंक्शन होता है, तो ये क्या बनेगा एफ ऑफ पी बनेगा। तो यहाँ पर ई की बाहर कौन है, ई की पावर माइनस ए पी, तो वही तो प्रूव करना था कि जी टी का लाप्लास कितना होता है, ई की power minus a p f of p होता है। तो यही तो प्रूव करना था कि लाप्लास ऑफ जी टी बराबर ई की power minus a p into f of p होता है, ठीक है। अब इसके यूज के बेस पे ये एक क्वेश्चन है देखो, तो यहाँ पर देखो जी टी बराबर ये दिया हुआ है और बोल रहा है कि लाप्लास ऑफ जी टी का मान ये निकालो। लाप्लास ऑफ जी टी मतलब ये होता है, तो वो बोलेगा इसकी वैल्यू लाप्लास फाइंड करना है, जी टी की वैल्यू फाइंड करनी है। तो कैसे होता है, जी टी बराबर यही होता है, इसको तोड़ो रेंज में, छोटा दिया मतलब जीरो से टू पाई बाई थ्री और टू पाई बाई थ्री से बड़ा, जीरो से छोटा पीछे होता नहीं, इसलिए जीरो से two pi by three, two pi by three से ये किया नॉर्मली। ये बताओ कितना है इसकी वैल्यू, जीरो, इसकी वैल्यू ये पुट कर दिया। अब यहाँ पर क्या किया, फिर से वही कहानी, जैसे अपन शिफ्टिंग को सॉल्व किए थे ना वैसे इसको सॉल्व करना, क्योंकि ऐसे डायरेक्ट रट्टा मारोगे कि इसका आंसर ये आएगा तो नहीं कर पाओगे। अपन क्या किए देखो, इसको यू माना, जैसे प्रोसेस उसमें किए थे, यहाँ क्या था टी माइनस ए था ना, टी माइनस ए को यू माने थे, वैसे इसको मान लेना। तो t minus two pi by three को यू माना, टी की वैल्यू निकाला और डी टी किया, डी यू मिला, चेंज ऑफ लिमिट भी वही आएगा जीरो से इन्फिनिटी, ला के क्वेश्चन पुट करो तो क्या मिलेगा बताओ, ये जीरो से इन्फिनिटी बनेगा, ये ई के पावर माइनस पी, टी के जगह क्या डालोगे u plus two pi by three, वो लिख दिया two u plus two pi by three, ये क्या बन चुका कॉस यू डी यू मिल गया, तो cos u into d u मिल गया। और इसका हम जानते हैं ये फॉर्मूला कैसे किया देखो, ये वैसे ही अपने जगह है, ये लाप्लास ऑफ क्या बन गया, ये जैसे यहाँ एफ टी होता है तो हम लाप्लास ऑफ एफ टी लिखते हैं, तो ये क्या बना, यहाँ कॉस यू है तो क्या लिखूंगा लाप्लास ऑफ कॉस यू, और कॉस यू का लाप्लास अलग से वो फॉर्मूला बन जाएगा, और कॉस यू का लाप्लास क्या होता है बताओ, हाँ यू के रेस्पेक्ट में जैसे एफ टी होता है तो वो होता है, यहाँ पर यू के रेस्पेक्ट में कोई दिक्कत नहीं आएगा, क्या वही p upon p square plus a square, और यहाँ पर क्या बनेगा ये ई की पावर माइनस ए बाहर रहेगा, p upon p square plus a. लेकिन अगर आप शिफ्टिंग का यूज करके बनाओगे तो फिर ये सब कुछ नहीं करना है, इस लाइन के बाद डायरेक्ट लिखोगे हम जानते हैं बाई शिफ्टिंग थ्योरम से इसका आंसर ये होता है, और यहाँ पर एफ ऑफ पी लिखोगे तो ये डायरेक्ट आंसर आएगा। तो ये करोगे तो फिर मेरे को लगता है आंसर नहीं मिलेगा, दो लाइन के बाद ये डायरेक्ट कूदोगे तो नहीं मिलेगा। उससे अच्छा आप क्या करो, इसको यू मान के पूरा सिंप्लीफाई करके निकालो। सेम ऐसे ये तीन क्वेश्चन एग्जाम्पल है आपको, ये होमवर्क है ये, बस यहाँ पर t माइनस ए दे दिया, यहाँ t साइन t ये दे दिया, ये दे दिया, कोई इशू नहीं है, बाकी आपको बनाना ही है। और यहाँ ध्यान देना जो a होता है वही होता है, यहाँ पर भी ग्रेटर देन ए लिखे रहा है। अब पता चला यहाँ कुछ और, यहाँ कुछ और, समझ लो shifting का नहीं दिया, वो कुछ और दे दिया, ठीक है। ये shifting का यूज करके बनाया, मतलब वो लेस देन के लिए जीरो होता है, ग्रेटर देन के लिए ये वैल्यू होती है। तो ये आप ट्राई कर लोगे, ये होमवर्क में आएगा। अब आते हैं मल्टीप्लीकेशन ऑफ टी। देखोगे तो टॉपिक वाइज समझो किसका किसका पढ़े, सिंपल फंक्शन का लाप्लास, फिर पीस वाइज फंक्शन का लाप्लास, फिर उसमें ई के साथ मल्टीप्लाई वाला में दोनों में, एक सिंपल फंक्शन में और एक रेंज वाले वाले फंक्शन में ई का मल्टीप्लाई, जिसको हम फर्स्ट shifting और सेकंड shifting बोले। अब उसके बाद आता है कौन सा, मल्टीप्लीकेशन ऑफ टी, टी के साथ मल्टीप्लाई, और एक होता है डिवाइड ऑफ टी, टी के साथ डिवाइड, बस इतना ही है। फिर लाप्लास ये चैप्टर पूरा खत्म। अब देखो मल्टीप्लीकेशन ऑफ टी का मतलब क्या कहता है, जैसे को ये सीख लो अच्छे से फॉर्मूला, एफ टी का लाप्लास क्या होता है, तो इसमें किसका मल्टीप्लाई होगा, टी पर करना कुछ नहीं है, माइनस वन की पावर एन लिखना ही है, कंपलसरी है, और जितनी पावर है उतने बार अवकलन करना है पी वाले का। यानी पहले आपको लाप्लास निकालना है एफ टी का, पी के फॉर्म में आएगा, उसके बाद देखना है कितनी पावर के साथ मल्टीप्लाई किया है, जैसे टी क्यूब किया है तो तीन बार डेरिवेटिव करना पड़ेगा वो जो आए हुए फंक्शन है, और माइनस वन की पावर में एन लगाना है। मैं ये तो चलते रहेगा, ये फॉर्मूला है, लिख दिया ना, माइनस वन की पावर एन, एन बार derivative with respect to P, और एफ ऑफ पी जो आया हुआ है उसका। एग्जाम्पल से सीखो, जैसे क्या लिखा पढ़ो, T square sine two T, T के साथ मल्टीप्लाई दिख रहा है, कितनी पावर है दो, मतलब दो बार जाएगा डेरिवेटिव। पहले साइन टू टी का तो लाप्लास निकाल लो, साइन टू टी का क्या होता है two upon P square plus four जो भी होता है, इसका ए, अब टी स्क्वायर लिखा तो ये जैसी इसको एफ ऑफ पी बोल दिया, जैसे ही टी स्क्वायर का मल्टीप्लाई किया फॉर्मूला लिख दिया माइनस वन की घात दो D square upon D P square F of P, और एफ ऑफ पी कौन है two upon P square plus four, ये रख दिया। अब इसका दो बार डेरिवेटिव करना है, दो बार मतलब समझते हो, अभी एक बार करेंगे फिर करेंगे, तो एक बार डेरिवेटिव करोगे तो वन बाई डी पी छोड़ दिया, तो वन बाई का क्या होता है, एक बार डेरिवेटिव करोगे तो वन बाई एक्स टाइप का दिख रहा है, ऊपर में पी थोड़ी है, नीचे ही में है, तो वन बाई पी का क्या होता है minus one by P square, तो माइनस मतलब लगाना ही है, वन बाई पी का होल स्क्वायर जो भी दिया उसका होल स्क्वायर करोगे, लेकिन अलग से अंदर का भी तो करोगे, तो पी स्क्वायर का कितना होता है टू पी, फोर का जीरो, ये हो जाएगा। अब ऊपर में भी आ गया नीचे भी आ गया, कितना आया ऊपर में, ये टू टू जा फोर माइनस फोर बाहर हो गया, तो P upon P square plus four बच गया होल स्क्वायर। तो इसका एक बार और करना है पी के रिस्पेक्ट में, तो अब ये डिवाइड वाला रूल क्या होता है, डिवाइड वाला रूल सबसे पहले क्या करते हैं, नीचे का स्क्वायर, स्क्वायर करोगे तो पहले से दो है तो कितना हो जाएगा चार, और स्क्वायर वाला बाहर, ऊपर वाले का डेरिवेटिव, तो ऊपर में p है, p के रिस्पेक्ट में करोगे तो वन आएगा, फिर p बाहर होगा और नीचे वाले का डेरिवेटिव, इसका डेरिवेटिव करो क्या आएगा टू सामने आएगा, p स्क्वायर प्लस फोर, और अलग से अंदर का करोगे टू पी आएगा। बाकी उसको सिंप्लीफाई तो करना है, काट पीट के करना है। उसके बाद क्या किया, देखो यहाँ से P square plus one, P square plus four common निकलेगा, ये ये कॉमन निकाल के इससे काटोगे तो ये गायब, यहाँ से एक बच गया, तो एक तो पी स्क्वायर प्लस फोर, यहाँ से अंदर मल्टीप्लाई करो टू पी स्क्वायर, ये पी कितना हो गया फोर पी स्क्वायर ये हो गया, चार पी में से एक पी गया, माइनस थ्री पी स्क्वायर और प्लस फोर, तो अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो कुछ आएगा, ये आ जाएगा। और इसमें भी फिर उसके बाद होमवर्क, सब में सब में टी के साथ मल्टीप्लाई वाला है। ये ग्यारहवा नंबर का सवाल है, ग्यारहवा देखो कौन सा है, टी के साथ साइन टी टी को से, ये भी तीन तो दिख रहा है ना, लग रहा है ऐसा, हाँ, लेकिन कई लोग से ग्यारहवा नहीं बनता है तो ग्यारहवा भी अलग से बता दिया। तो पहले एफ टी इसको माना, दो से गुणा दो से भाग किया, साइन टू साइन का लगाया, अलग अलग किया, फिर टी वाला लगा दिया। यहाँ तक तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। जैसे ही टी का मल्टीप्लाई करोगे तो इसका डेरिवेटिव करना पड़ेगा वन टाइम। टी का मल्टीप्लाई करोगे तो वन मतलब यही होता है ना, तो minus into D upon D P, एक बार इसका डेरिवेटिव करोगे कितना आएगा, इसका कर पाओगे, ऊपर ले जाके माइनस वगैरह अलग कर किए तो है, वन बाई एक्स का क्या होता है minus one by x square, फिर अंदर का कर देना, ये भी वही तो है, नॉर्मली इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन ही है और कुछ नहीं है, ये कर लोगे। ये आता है मेन ई के साथ वाला, ई के साथ में देखो टी भी है, ई भी है, ये भी है, तो आपको क्या करना है, ई वाला रूल इजी था, ई का रूल पढ़े थे हम लोग, क्या था, बस जहां जहां पी दिखे पी के साथ वो कोफिशिएंट को माइनस करना है, तो ई वाले में कुछ करना है, इसीलिए ई को लास्ट में रखना, टी वाले को अंदर रखना, ठीक है। तो ई को बाहर किया, टी साइन थ्री टी को एफ टी मान के चलाया। अब यहां से एक खुद अपने आप में दो क्वेश्चन है, टी के साथ मल्टीप्लाई वाला जो आएगा उसका ई वाला लगा देंगे, क्योंकि अगर आप गलती से इसको एफ टी मान लिए ना तो होगा क्या, जब आप इसका डेरिवेटिव करोगे तो खुद कितना प्रोडक्ट में आएगा, तो डेंजर हो जाएगा। इसी वजह से ई वाले को बाहर टी के साथ करना। टी के साथ मल्टीप्लाई वाला रूल क्या होता है, पहले इसका निकालना पड़ता है, तो ये लाप्लास निकाला साइन थ्री टी का, थ्री अपॉन पी का प्लस नाइन होगा, इसमें मल्टीप्लाई किया किसका, टी का, तो क्या करते हैं, जितना multiply minus one upon D P किया, इसका डेरिवेटिव किया, इसका डेरिवेटिव क्या होगा, माइनस वन बाई एक्स, इसका मतलब माइनस सामने आएगा प्लस हो गया, थ्री बाई इसका होल स्क्वायर हो गया, अंदर का अलग से करते हैं कितना आएगा, टू पी आएगा, कितना हो चुका सिक्स पी अपॉन ये आ गया। और ई वाले के साथ जब मल्टीप्लाई करोगे तो जहां जहां पी है वहां वहां पी प्लस टू कर देना है, खत्म कहानी। तो इसका आंसर क्या बनने वाला है, six P plus two, P plus two का होल स्क्वायर प्लस नाइन का होल स्क्वायर, देख लो आंसर वही होगा। नहीं माइनस करते हैं, माइनस है तो प्लस हो जाता है ना, तो यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस करते हैं, यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस हो जाएगा, यहाँ प्लस हो जाएगा, पी प्लस टू हो जाएगा। तो वहां गलत लिखा गया उसको भूल जाओ, अपना कॉन्सेप्ट याद रखो कि यहाँ पर भाई माइनस है तो हम आंसर में प्लस करते हैं, तो इसका आंसर क्या बनेगा, six P plus two, P plus two का होल स्क्वायर प्लस नाइन का होल स्क्वायर, ठीक है, सुधर गया ना, खत्म। चलो अब आते हैं ये अलग अलग टाइप का क्वेश्चन है, इसमें क्या अलग है, इसमें एक तो इंटीग्रेशन भी डाल दिया, और याद करो लाप्लास का फॉर्मूला क्या था, जीरो से इन्फिनिटी होता है, ई की पावर ए टी होता है, एफ ऑफ टी होता है। तो अगर मैं ई की पावर टू टी को छोड़ दूं तो t into sine three t f t दिख रहा है, कंपेयर किया वो वाले से, किससे, जो अपन दिमाग में सोचे कि भाई ई की power A t into F t होता है, तो मतलब t sine t f t होना चाहिए, तो ये t sine t f t हो गया। उसके बाद इसका लाप्लास निकाला एल एफ टी, इसका कैसे करोगे, तो उसके पहले साइन का निकालना पड़ता है, तो साइन का निकाल लो, कितना मिलेगा साइन का, हाँ उसके बाद तो ये sine t sine three t just शायद मैं निकाल चुका हूँ यहाँ पर, ये इसकी वैल्यू डायरेक्ट ये रख दिया हूँ मैं, आप लोग को निकालना है प्रोसेस से साइन थ्री टी का, फिर एक बार डेरिवेटिव वगैरह करोगे तो ये आएगा। ये ऊपर ही मैं था करके मैं डायरेक्ट लिख दिया कि भाई वहां से ये डायरेक्ट आ गया। उसके बाद ये पूरा इसका लाप्लास निकल चुका। अब ये एफ टी मिल गया, तो ई की पावर में ए टी होता है ना फॉर्मूला में, तो क्या होता है ई की power A t F t D t का आंसर क्या होता है बताओ, F Laplace of f of t. तो ये देखो फॉर्मूला लिखा हूँ, एल एफ टी का फॉर्मूला क्या होता है, जीरो से इन्फिनिटी ई की power minus p t f t d t को हम क्या लिखते हैं, एफ ऑफ पी लिखते हैं। तो जस्ट यहाँ पर वैल्यू पुट कर दो, पी के जगह कितना, पी के जगह कितना पुट करोगे, माइनस टू, तो क्वेश्चन बन जाएगा। तो क्या होगा, ई की power minus two t f t का आंसर क्या आएगा, जब यहाँ पी था तो पी बोले टू है तो टू हो जाएगा, खत्म कहानी। नहीं आया समझ में भाई? ई की पावर पी होता था यहाँ एफ ऑफ पी बोलते थे, पी के जगह बस जस्ट क्या दे दिया, टू दे दिया है, तो टू पुट कर दो क्या बन जाएगा, एफ ऑफ टू। यानी कि क्वेश्चन में कुछ नहीं, यहाँ जाना है, पी के जगह क्या पुट कर देना है, टू पुट कर देना है। तो टी के जगह पुट पुट कर दोगे तो कितना मिलेगा, six into two, two square plus t के जगह बोला पुट कर दो, पी के जगह टू। अब अगर ध्यान से देखोगे ना तो ये लाप्लास की हेल्प से एक इंटीग्रेशन को आप सॉल्व करके ला दिए, देख लो। अब कौन सा आ गया फॉर्मूला पढ़ो, अभी तक टी के साथ इंटू वाला पढ़े थे, अब क्या पढ़ रहे हो, टी के साथ डिवाइड वाला पढ़ रहे हो। तो डिवाइड वाला जैसे इंटू वाला टी के साथ क्या होता है, डेरिवेटिव किए थे ना, और डिवाइड वाला आएगा तो इंटीग्रेशन करना पड़ता है। इतना याद रख लो, टी के साथ मल्टीप्लाई वाले में हम लोग डेरिवेटिव करते थे, तो जस्ट उसको टी के साथ अगर डिवाइड कर रहे हैं तो हम इंटीग्रेशन में जाते हैं। तो ये फॉर्मूला है, अब वन बाई टी अगर दिख रहा है तो पी से infinity f of p d p लिखते हैं, पी के रिस्पेक्ट में करते हैं ना भाई, जैसे वहां पी के रिस्पेक्ट में क्या किया थे, डेरिवेटिव किए थे। तो यहाँ पर बताओ L f t upon t, तो क्या लिखेंगे, पी से infinity f of p d p होता है। अगर टी स्क्वायर हो गया ना तो जो आंसर आएगा उसका फिर से पी से इन्फिनिटी लगा के फिर से इंटीग्रेशन करोगे, जितनी बार टी उतनी बार इंटीग्रेशन करना है पी से लगा के इन्फिनिटी तक। समझ में आया? जैसे वहां टी स्क्वायर था तो दो दो बार कर रहे थे, वैसे ये होगा तो इतने बार इंटीग्रेशन करेंगे। बाकी एफ ऑफ पी कुछ और नहीं है, क्या है, लाप्लास है, किसका, एफ टी का। अब आओ क्वेश्चन पे देखो काम क्या करते हैं। ये देखो टी स्क्वायर का ले दे दिया हम, तो एक पी से इन्फिनिटी डीपी, फिर अंदर एक और टी है उसका है पी से इन्फिनिटी डी, और जो आंसर आएगा उसका फिर से ये करना पड़ेगा। दूसरा एक ये फॉर्मूला अलग से दे दिया, अगर क्वेश्चन में ही दे दिया हुआ है लाप्लास ऑफ जीरो से t f x d x ये दे दिया हुआ है, तो इसको सॉल्व करने के लिए हम डायरेक्ट क्या करेंगे, ये one by p Laplace of f t by t लिख दें, यानी ये इंटीग्रेशन हटाया तो वन बाई पी लिख दिया, समझ गए, सॉरी इंटीग्रेशन हटाया तो वन बाई टी लिख दिया, किसका, एफ ऑफ टी और डी टी। मतलब कभी कभी क्वेश्चन ऐसा भी देता है, इसमें लाप्लास अंदर देखो दिया हुआ है, इसमें लाप्लास के साथ साथ इंटीग्रेशन भी दे दिया, तो अगर लाप्लास के साथ इंटीग्रेशन भी दिया और एफ एक्स बटा एक्स डी एक्स दिख रहा है तो हम क्या लिखेंगे इसको, ये क्या किया देखो, वन बाई पी लिखोगे, वन बाई पी लिखने के बाद Laplace of F T upon T लिख के छोड़ दोगे। तो कहने मतलब ये जो इंटीग्रेशन है वो हटा, उसके बदले वन बाई पी लिखे हैं और बाकी Laplace of F T by T लिख दिए। तो ये करना पड़ेगा इन फ्यूचर अगर मिलता है कहीं सवाल में तो। जैसे देखो ये लिखा हुआ लाप्लास ऑफ टी से इन्फिनिटी है तो क्या लिखेंगे, ये देखो रेंज में अलग अलग है, ये जीरो से टी के लिए अलग है, टी से इन्फिनिटी के लिए अलग है, तो इतना ज्यादा अंदर डीपली में नहीं आता है क्वेश्चन, ये सीरीज से ही आ जाते हैं, बन जाता है। जैसे ये देखो, ये ज्यादातर एग्जाम में पूछा गया है इसलिए इसको बताया गया कि one minus cos A T upon T, दिख रहा है टी वाला रूल है, तो ऊपर को क्या मानते हैं, एफ टी मानते हैं। तो एफ टी कौन हो गया बताओ, one minus cos A T, one का Laplace one by P, cos A T का P upon P square plus A square लगा दिया। जो आया उसका क्या करना है हम लोग को, इंटीग्रेशन करना है। तो इसका इंटीग्रेशन करोगे वो भी पी से इन्फिनिटी लगा के, क्योंकि बेस में टी लगाना है यहाँ पर, डिवाइड में टी। तो जैसे एफ टी पे टी लगाया तो पी से infinity F P D P हो गया। तो ये एफ टी के जगह क्वेश्चन डाला, टी अपने जगह, तो इसका आंसर आ गया पी से इन्फिनिटी एफ ऑफ पी की वैल्यू जो आई है वो लगा दिया। और वन बाई पी का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग पी, और इसका इंटीग्रेशन अच्छे से देखो, जिससे इसका डेरिवेटिव ही ऊपर, अगर आप इसको टी मानोगे, रफ में जाओ, रफ में टी देखो, इमेजिन करो कि मैं टी मान लिया, तो इसका डेरिवेटिव करते हैं तो टू पी डी पी बराबर क्या आएगा, डी टी आएगा। तो पी डी पी दिख रहा है ना, तो पी डी पी हटके क्या आ जाएगा, डी टी बाई टू आ जाएगा। तो वन बाई टू बाहर होगा तो वन बाई टी का लाप्लास इंटीग्रेशन लॉग टी हो जाता है। तो ये वन बाई टू, तो अभी फिलहाल के लिए मैं क्या किया, देखो दो से गुणा दो से भाग किया हूँ, ये दो से गुणा दो से भाग किया हूँ। अब इसको अगर टी मानोगे, रफ में जाओगे, रफ वर्क, अगर रफ वर्क माना नहीं, मानने से नुकसान क्या होगा, फिर चेंज ऑफ लिमिट वगैरह करना पड़ जाएगा, तो वो लफड़े में पड़ जाओगे। इससे अच्छा सीधा सीधा ऐसी देखो कि भाई इसका डेरिवेटिव, जब भी नीचे का डेरिवेटिव ऊपर होता है तो लॉग टी होता है। ये हम लोग ट्वेल्थ में सीख कर आए थे ये चीज, अब आप लोग पता नहीं सीखे थे कि नहीं सीखे थे। अगर इंटीग्रेशन में एफ डैश टी है और नीचे अगर एफ ऑफ टी है, जो भी है इसका डेरिवेटिव जस्ट दिख रहा है आंसर, तो हम लिखते हैं log t f of t, ये होता है। अगर फंक्शन जो भी नीचे है उसका डेरिवेटिव अगर ऊपर है तो इसका आंसर क्या आता है, लॉग टी, क्योंकि इसको टी मानोगे तो इसका डेरिवेटिव करोगे तो ऊपर का आ जाएगा, तो वन बाई टी बचेगा, वन बाई टी का क्या होता है लॉग टी, तो लॉग टी की जगह आप एफ टी आ जाएगा ऐसा। तो ये होता है, ये याद कर सकते हो बाकी चीजें। तो इसका क्या बनेगा बताओ, log P square plus A square. अब ये वन बाई टू को ऊपर लेके जाओगे तो क्या बन जाएगा, पढ़े हो ना एम लॉग एन वाला, वन बाई टू ऊपर चल जाता पावर में, तो पावर में चल जाएगा तो ये रूट में बन जाएगा। ये लॉग एम है, ये लॉग एन है, तो log m minus log n क्या होता है, लॉग एम बाई एन होता है। पी से इन्फिनिटी अभी चल ही रहा है, अब डायरेक्ट इन्फिनिटी नहीं पुट कर सकते, direct infinity log infinity infinity होता है, याद रखना। तो डायरेक्ट इन्फिनिटी कभी नहीं पुट कर सकते, तो डायरेक्ट नहीं होगा तो बताया था ना, जब जहां क्वेश्चन में डायरेक्ट वैल्यू ना मिले तो हम किसका सहारा लेते हैं, लिमिट का सहारा लेते हैं, ठीक है। तो ये सहारा ले लिया अपन, लिमिट का हेल्प ले लिया। तो limit p tends to zero, क्योंकि डायरेक्ट नहीं पुट कर पाओगे, डायरेक्ट पुट करोगे ना infinity by infinity log infinity आ जाएगा, और लॉग इन मतलब वो अनडिफाइन हो जाता है, तो अनडिफाइन हो जाता है इस केस में अलग से ऐसे लिखना पड़ेगा log p tends to infinity log इतना। लेकिन लोअर वैल्यू क्या है, ये तो पुट कर सकते हैं ना, p के जगह p ही पुट करना है, वही तो आएगा। तो लोअर लिमिट वाले को डायरेक्ट पुट कर दिया, तो माइनस लगा के लॉग लिख के p के जगह p डालोगे तो ये मिल जाएगा। अब यहाँ इसको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, तो क्या किया देखो, यहाँ से p को कॉमन है, p ही दिक्कत कर रहा था तो p को बाहर निकालो, p को बाहर निकालोगे तो क्या मिलेगा, यहाँ से सोचो p square बाहर जाएगा तो क्या बाहर आएगा, p बाहर आएगा तो one plus a square by p square, लेकिन बाहर p आ जाएगा, p p cut जाएगा बाद में, p p कटेगा, p p cut गया तो क्या बचा बताओ, one upon a one plus a square by p square. अब p के जगह इन्फिनिटी डालो तो वन बाई इन्फिनिटी क्या होता है, जीरो, ये zero, zero plus one, one, one का root one by one, one, overall यहाँ पर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। बाकी ये जैसा चल रहा है चलने दो, ये क्या आएगा, पी पी यहाँ से भी कट गया, वन पर ये आ गया, तो जैसा प्रोसेस है चल रहा है चलने दो, इसको बाद में वन बाई टू, और लॉग वन कितना होता है, तो ये तो जीरो हो जाएगा, बचेगा माइनस ऑफ इतना, ये ऊपर ले गया माइनस वन बाई टू, क्या किया गया पढ़ो, माइनस वन बाई टू सामने लाओगे तो प्लस वन बाई टू हो जाएगा, लॉग समथिंग आएगा, छोड़ देना। एक और डिवाइड वाला इसी के साथ एफ टी वाला ऊपर वाला मान लिया, एफ टी ऊपर मान लिया, क्या किया गया बताओ, वही नॉर्मली लाप्लास किए, फिर इसका इंटीग्रेशन करेंगे। बताओ इसका इंटीग्रेशन करोगे तो क्या आएगा, लॉग पी प्लस ए, इसका लॉग पी प्लस बी, तो हाँ डिवाइड में है तो log p plus a log, ये तो डायरेक्ट यहाँ पहुंच जाओगे, वो सब क्या तामझाम वो तो समझो, पर डायरेक्ट इंटीग्रेशन ही तो करना है। फिर पी के जगह लॉग एम ये किया, log m minus log n क्या होता है, लॉग एम बन, यहाँ तक तो आएगा ही आएगा, पी से इन्फिनिटी, वही बोला ना डायरेक्ट इन्फिनिटी नहीं पुट कर सकते, इन्फिनिटी के लिए लिमिट लेना पड़ेगा, बट मैं शायद हो सकता है शॉर्टकट कर दिया हूँ, डायरेक्ट कर दिया हूँ मैं, क्योंकि जब आप इसमें इन्फिनिटी पुट करोगे तो मैं बोला ना पी को कॉमन लेना पड़ेगा, पी को कॉमन लोगे पी पी कटेगा तो क्या आएगा, ए प्लस पी ये आ जाएगा, तो ये आ जाएगा, और ए, उसके जगह इन्फिनिटी पुट करना, तो मतलब ये सोचो डायरेक्ट हो गया, एक तो पी कॉमन निकाल के काट दिया और पी के जगह इन्फिनिटी भी पुट कर दिया, ठीक है, और यहाँ वाला तो डायरेक्ट है, पी के जगह पी डालोगे तो यही आएगा, ये हमेशा वन ही बनेगा, फिक्स है, लॉग वन ही बनेगा, क्योंकि ये तो जीरो हो गया तो लॉग वन बचेगा, लॉग वन जीरो ही होता है, तो ये ओवरऑल हमेशा जीरो ही आता है, तो वो जीरो किया, ये देखो ये जीरो बन गया, बाकी जो बचा हुआ प्रोसेस ही माइनस हटाने के लिए पलट दे है ना, पढ़े हो ना, इसको ऊपर करोगे इनवर्स आएगा, माइनस सामने आएगा, प्लस हो जाएगा। तो कभी भी minus log of a by b है तो आप माइनस हटाओगे तो लॉग बी बाई ए कर देना, तो ये ऊपर वो नीचे हो जाएगा। और फॉर्मूला लिख भी कि लॉग ए बाई बी को क्या बोलते हैं, minus of log b by a बोलते हैं, तो पलट देना। अब अगला क्वेश्चन पढ़ो, लेकिन इंटीग्रेशन भी दे दिया, तो इंटीग्रेशन भी दे दिया तो दो बार वैसा निकलेगा, फिर भी पढ़ो आराम से समझो इसको क्या करना है। सबसे पहले क्या माने, e की पावर जीरो ही समझ लो। यहाँ e की पावर जीरो टी है तो वो फॉर्मूला क्या बन गया, जीरो से इन्फिनिटी e की power minus P T F T D T हो गया। तो एफ टी कौन हो गया, ये पूरा एफ टी हो गया। फिर इसका लाप्लास निकालने के लिए यहाँ भी दो रूल, डिवाइड वाला रूल, तो पहले साइन टी का लाप्लास निकालो, तो मैं जी टी मान लिया साइन टी को, साइन टी का लाप्लास निकाल लीजिए, इसमें डिवाइड करा टी तो इंटीग्रेशन में कन्वर्ट हो जाता है पी से इन्फिनिटी, जो आया है उसका इंटीग्रेशन। अब इसका इंटीग्रेशन तो टेन इनवर्स है, दिख रहा है one upon A square plus x tan inverse P हो गया, पी के जगह ये डाला तो फाइनली टेन कितना होता है पाई बाई टू है ना, इन्फिनिटी की जगह टेन पाई बाई टू ये डाला तो ये कट के पाई बाई टू आ गया। ये ये फाइनली वैल्यू मिली किसकी, सिर्फ Laplace of F T sine t बटा टी का मान मिल गया। उसके बाद इसमें इंटीग्रेशन है जीरो से इन्फिनिटी, तो देखो उसको कैसे सॉल्व किया। फिलहाल यहाँ पर ये कैसे आया कई लोग को समझ में आया, ये ये पढ़े हो tan inverse x plus cot inverse x बराबर पाई बाई टू होता है, तो pi by two minus tan inverse cot inverse बन जाता है, तो डायरेक्ट कॉट इनवर्स लिखते हैं, ये कॉट इनवर्स एक्स आ गया पी, ये इसका मान मिल गया। उसके बाद क्या किया गया बताओ, अब इसको एफ ऑफ पी मान लिया तो इंटीग्रेशन में, अब इसको सोचो कि ये मान लो ये पी का फंक्शन है तो ये एफ ऑफ पी बन गया, लेकिन क्वेश्चन में क्या है जीरो इन्फिनिटी इंटीग्रेशन भी दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है जीरो से इन्फिनिटी ये होता है तो f of t Laplace of f t को हम एफ ऑफ पी, ये पूरा फॉर्मूला लिखा हूं। लेकिन अगर पी के जगह जीरो डाल दूं तो क्या मिलेगा, पी के जगह जीरो पुट करो, ए की power minus zero t f t sine t आ जाएगा। और एफ टी आपका क्या था, वही एफ टी बाई टी वाला जो क्वेश्चन था मेन। तो आप, अगर आप क्वेश्चन को देखोगे यहाँ पर ए की पावर कितना है जीरो टी है ना, तो मतलब पी के जगह कितना पुट करना है, जीरो पुट करना है, तो बस इसी में पी के जगह जीरो पुट कर दो, ये इसी में क्या मिलेगा कॉट इनवर्स जीरो, और कॉट इनवर्स जीरो कितना होता है कॉट इनवर्स जीरो, और जीरो के जगह क्या लिख सकते हैं कॉट नाइनटी, कॉट कॉट कटेगा तो नाइनटी आ जाएगा, तो इसकी वैल्यू मिल जाएगी फाइव नाइनटी। तो कभी अगर इंटीग्रेशन के साथ आ जाए तो समझना वो ई के साथ वाला ही बनेगा और कुछ नहीं। कुछ होमवर्क है, ये क्वेश्चन ये क्वेश्चन होमवर्क है। इसको एफ टी मान लो और आप इमेजिन करो कि क्या दिख रहा है, गलत मैं दिखा रहा हूं क्या दिख रहा है, जीरो से इन्फिनिटी ए की power minus P T into F T D T दिख रहा है। मतलब बस इसको सॉल्व कर लूंगा, जो आंसर आएगा वहां पर आपको पी के जगह आपको कितना पुट करना है, पी के जगह आपको पुट करना है माइनस थ्री, पूरे आंसर में लास्ट में पी के जगह माइनस थ्री पुट करना है, बस इतना ही है। तो बाकी इसको सॉल्व करना है, ये एफ टी मान लिया इसको, अब इसको कैसे सॉल्व करना है ये अपने आप में दो क्वेश्चन है, डिवाइड वाला क्वेश्चन है। तो पहले कॉस का निकाला, फिर डिवाइड वाला इंटीग्रेशन गया, तो डायरेक्ट में कर दिया। देखो कॉस टी बाई टी का मतलब वन बाई टी को हटाया तो पी से infinity f of p d p, और एफ पी कुछ नहीं कॉस टी का लाप्लास होता है, तो कॉस टी का लाप्लास कितना होगा p upon p square plus a square, ये ला के यहाँ रख दिया इंटीग्रेशन में। जानते हो ये कैसे सॉल्व होगा, अगर ऊपर में वन नहीं होता तो टेन इनवर्स बन जाता, लेकिन ऊपर में है तो मतलब इसका डेरिवेटिव है तो वन बाई टी वाला है, तो ये लॉग में आएगा, log p square plus one, दो से गुणा भाग करना पड़ेगा, तो ये दो से गुणा दो से भाग करके log p square plus one बन गया, पी से इन्फिनिटी डाला तो log infinity, direct log infinity नहीं हो पाएगा, तो क्या बनेगा, लॉग इन्फिनिटी के लिए इन्फिनिटी होती है बोला था, तो इन्फिनिटी के साथ कुछ भी जोड़ो घटाओ सब इन्फिनिटी बन गया। बाकी इसमें कोई ऑप्शन ही नहीं है इसको सॉल्व करने का, कोई और कोई मेथड ही नहीं है कि हम इसको सॉल्व कर पाए। तो आंसर तो कितना आ गया, इन्फिनिटी। अब फॉर्मूला क्या होता है, अब ई की पावर का तो कोई रोल ही नहीं है, अगर यहाँ कुछ पी होता, पी के फॉर्म में आता आंसर, तब ना पी के जगह डालते, कितना पुट करते, माइनस पी तो है ही नहीं, तो कहाँ पुट करोगे, तो आंसर तो इन्फिनिटी ही रहेगा, छोड़ दिया।